1991 यान टोफम नाम का एक शख्स देर रात को लंदन की सड़कों पे अकेले घूमने निकला था। तभी उसे रास्ते में एक औरत दिखाई देती है। वो बिल्कुल अकेली थी और उसने एक ब्लैक कलर का ड्रेस पहना था। वो उसके पास आती है और उससे बोलती है कि क्या तुमने मेरे भाई को देखा है? जिस पे यान जवाब देता है कि मैं तो तुम्हारे भाई को जानता तक नहीं, मुझे नहीं पता कि वो कहाँ है। और इतना बोल के यान आगे बढ़ जाता है। लेकिन कुछ ही कदम चलने के बाद जब वो पीछे मुड़ के देखता है तब वो शॉक हो जाता है, क्योंकि वो औरत वहां से गायब हो चुकी थी। जी हाँ गाइस, ये स्टोरी लंदन में 90s में काफी ज्यादा फेमस हुई थी। तो आखिर वो औरत थी कौन और वो यान से अपने भाई के बारे में क्यों पूछ रही थी? आज हम लोग इस वीडियो में उसी के बारे में बात करने वाले हैं। आज हम लोग बात करेंगे the black nun के बारे में। लेकिन उससे पहले गाइस, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार क्या कर रहे हो यार, चैनल को सब्सक्राइब करो। हम लोग ऐसे ही ढेर सारे horror कंटेंट रेगुलर अपलोड करते रहते हैं, तो अगर आपको horror पसंद है तो यार ये चैनल आपके लिए ही है। और हाँ, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करना और अपने जैसे ही कुछ दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना यार। तो चलिए, हमेशा की तरह अगर आपने मेरी ये सारी बातें मान ली हैं तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये बात है 1970 की। लंदन के थ्री नीडल स्ट्रीट में एक खबर काफी जोरों से फैल रही थी कि वहां के लोगों ने वहां पे एक औरत को देखा है जो कि एक नन के ड्रेस में घूम रही थी। वहां के the bank of London में काम करने वाले कुछ लोगों का ये कहना था कि उन्होंने उस लेडी को वहां पे देखा था। उनके हिसाब से वो लेडी वहां पे कुछ लोगों से अपने भाई के बारे में पूछ रही थी। फिर कुछ देर बाद वो सीधे बैंक के अंदर चली गई और जब वो उसका पीछा करते हुए अंदर गए तब उन्हें पता चला कि वहां पे कोई भी नहीं था। वो औरत वहां से गायब हो चुकी थी। और इतना ही नहीं, वहीं पे बगल में एक अंडरग्राउंड स्टेशन भी था और वहां के भी कुछ लोगों का ये कहना था कि वही औरत उन्हें भी वहां अक्सर दिखाई देती है। वो बस लोगों से अपने भाई के बारे में पूछती रहती है। उसके चेहरे पे हमेशा एक उदासी दिखती है, लेकिन जब भी वो लोगों से अपने भाई के बारे में पूछती है तब उसकी आंखों में एक होप की किरण नजर आती है। लेकिन क्या होगा अगर मैं आपसे ये कहूँ कि जो औरत उन्हें वहां दिखाई दे रही थी उसकी मौत तब से 150 साल पहले ही हो गई थी। जी हाँ गाइस, उस औरत का नाम sarah Whitehead था, जिसकी मौत 1830 से 1840 के बीच में ही हो गई थी। तो क्या थी सारा की स्टोरी और उसका भाई कौन था? चलिए इस खौफनाक और एक इमोशनल स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। ये बात है 1811 की। सारा अपने भाई फिलिप के साथ इंग्लैंड के ही थ्री नीडल स्ट्रीट के पास में रहा करती थी। उसके जिंदगी में उसके भाई फिलिप के अलावा और कोई भी नहीं था। उन दोनों के माता पिता काफी कम एज में ही गुजर गए थे और तब से घर की सारी जिम्मेदारी फिलिप के कंधों पे आ गई थी। उन दोनों भाई बहनों ने बचपन से ही काफी सारे प्रॉब्लम सहे थे।
सारा उस समय सिर्फ 10 साल की थी, लेकिन घर का सारा काम वही करती थी। लेकिन ये सब बदल गया जब सारा के भाई फिलिप की जॉब बैंक ऑफ इंग्लैंड में लग गई। काफी सालों बाद सारा के चेहरे पे मुस्कान थी क्योंकि वो दोनों अपनी लाइफ अब अच्छे से बिता सकते थे। लेकिन गाइस वो बोलते हैं ना, पैसा सिर्फ लाइफ में कुछ लोगों के लिए खुशियां ही नहीं लाता बल्कि साथ में लालच भी लाता है। फिलिप के साथ भी कुछ ऐसा ही था। कुछ ही सालों बाद फिलिप ने उन पैसों के साथ गैम्बलिंग शुरू कर दिया और देखते ही देखते वो बहुत ज्यादा अमीर हो गया। वो बैंक के पैसों के साथ भी छेड़छाड़ करने लगा और वो उन पैसों को गैम्बलिंग और कुछ दूसरे इलीगल काम में भी लगाने लगा था। सारा को इसके बारे में कुछ भी नहीं पता था क्योंकि फिलिप ने उसको बताया ही नहीं था। सारा अपने भाई पे काफी ज्यादा प्राउड फील करती थी कि कैसे उसका भाई इतना तरक्की कर रहा है। लेकिन गाइस उन दोनों को ये नहीं पता था कि कुछ ही दिनों बाद उन दोनों की लाइफ बदलने वाली है। कुछ ही समय बाद बैंक को फिलिप के इन सारी करतूतों के बारे में पता चल गया। उस वक्त इन क्राइम्स को बहुत ही ज्यादा सीरियसली लिया जाता था और इसलिए कोर्ट ने फिलिप को सीधे फांसी की सजा सुना दी। फिलिप को अपनी गलती का एहसास हो चुका था। वो ये समझ गया था कि उसने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती कर दी है। लेकिन फिलिप को अब उससे ज्यादा अपनी बहन की फिक्र हो रही थी जो कि उस वक्त सिर्फ 19 साल की थी। फिलिप भी अपनी बहन से काफी ज्यादा प्यार करता था और वो ये जानता था कि वो उसके मौत की खबर को कभी भी बर्दाश्त नहीं कर पाएगी और इसलिए उसने अपनी बहन से इन सारी बातों को छुपाने के लिए वो सब कुछ किया। उसने बैंक के सारे लोगों से ये बोल दिया था कि कोई भी उसकी बहन को ये नहीं बताएगा कि वहां उसके साथ क्या हुआ था। इतना ही नहीं, उसने अपनी बहन को अपने दोस्तों के घर भेज दिया था और उनसे ये कहा था कि वो तब तक वहां से ना लौटे जब तक उसे फांसी ना हो जाए। और आखिरकार 2 नवंबर 1812 के दिन फिलिप को फांसी पर लटका दिया गया। फिलिप ने तब तक तो इन सारी बातों को अपनी बहन से छुपा लिया था, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि आगे उसकी बहन के साथ क्या क्या होने वाला है। 19 साल की सारा को इन सारी चीज़ों के बारे में कुछ भी नहीं पता था। जब वो वापस घर लौटी तब वो काफ़ी ज़्यादा खुश थी क्योंकि वो अपने भाई से काफ़ी दिनों बाद मिलने वाली थी। हालांकि फिलिप के दोस्तों ने उसे बताया था कि फिलिप अभी किसी काम के लिए कहीं बाहर गया है, लेकिन अब तक फिलिप को लौटे हुए काफी ज्यादा दिन बीत गए थे। और इसी तरह सारा एक दिन फिलिप का पता लगाते हुए सीधे बैंक पहुंच गई, लेकिन वहां के एम्प्लॉइज ने भी सारा को वही कहानी बताया कि फिलिप अभी किसी काम के लिए कहीं बाहर गया है। सारा को कुछ समझ नहीं आ रहा था क्योंकि वो जानती थी कि उसका भाई उसे बिना बताए कहीं नहीं जाता था। अगले दिन सारा फिर से बैंक आई और वहां के लोगों से उसने अपने भाई के बारे में फिर से पूछा और फिर से उसे वही जवाब मिला कि उसका भाई कहीं बाहर गया है।
और सारा फिर से मायूस हो गई। और इसके बाद सारा हर दिन बैंक आती और वहाँ पे अपने भाई के बारे में पूछती। उसके चेहरे पे हर दिन एक उम्मीद होती कि शायद आज उसे उसके भाई के बारे में पता चल जाएगा, लेकिन हर दिन उसे वहाँ वही जवाब मिलता और सारा अपना मायूस सा चेहरा लिए वहाँ से चली आती। लेकिन गाइस वो बोलते हैं ना कि सच कभी ना कभी सामने आ ही जाता है। एक दिन उसी बैंक के एक एम्प्लॉय ने सारा को फिलिप के बारे में सब कुछ बता दिया, जिसे सुनने के बाद गाइस सारा एकदम टूट सी गई। वो ये बात सह नहीं पाई और ऐसा कहा जाता है कि तभी से सारा मेंटली डिस्टर्ब हो गई थी। उसके बाद से उसकी हेल्थ काफी ज्यादा अनस्टेबल रहने लगी थी। लेकिन इसके कुछ दिनों बाद ही सारा फिर से बैंक आई, फिर से वही उम्मीद लिए, फिर से वही सवाल के साथ कि क्या तुमने मेरे भाई को देखा है। ऐसा कहा जाता है गाइस कि उसको ऐसा लगता था कि सब लोग उससे झूठ बोल रहे हैं। वो हर दिन वहां पे आती, वही सवाल लिए कि क्या तुमने मेरे भाई को देखा है, और उसे वही जवाब मिलता और वो वहां से चली जाती। अगले दिन वो फिर से आती, फिर से वही सवाल पूछती और कोई जवाब ना मिलने के कारण एक मायूस सा चेहरा बना के वहां से चली जाती। दिन बीत गए, साल बीत गए। ऐसा कहा जाता है कि वो वहां पे हर दिन आती थी, वही अजीब सी होप की किरण लिए, वही मायूस सा चेहरा लिए, जिसे बस अपने भाई के बारे में जानना था। वही रोज एक सेम ड्रेस जिसमें वो एक नन की तरह दिखाई देती थी। और ऐसे ही करते करते 6 साल बीत गए। आज भी उसके चेहरे पे वही उम्मीद थी, आज भी वो लोगों से वही सवाल पूछती थी कि क्या तुमने मेरे भाई को देखा है, और जवाब में उसे फिर से मायूसी ही मिलती। उसका मेंटल हेल्थ दिन पर दिन खराब होते जा रहा था और उसके शरीर को देखने से ऐसा लगता था कि उसने कई दिनों से खाना नहीं खाया है। वो धीरे धीरे मर रही थी अपने भाई के इंतजार में। वो अब उस बैंक के लोगों से झगड़ा भी करने लगी थी, जिससे वहां के लोग काफी ज्यादा परेशान रहने लगे थे। इसलिए एक दिन वहां के गवर्नर ने उसे कुछ पैसे ऑफर किए, जिसपे उन्होंने कहा था कि वो उसे कुछ पैसे देंगे जिसके बदले दोबारा वो वहां पे कभी नहीं आएगी। सारा ने पैसे तो एक्सेप्ट कर लिए, लेकिन उसके कुछ दिनों बाद ही उसकी तबीयत काफी ज्यादा खराब हो गई और इसके कुछ दिनों बाद ही सारा की मौत हो गई। उसे वहीं के एक चर्च यार्ड में दफनाया गया जो कि उसी बैंक के पीछे था और वो आगे चल के उसी बैंक का पार्ट बन गया था। ऐसा कहा जाता है गाइस कि उसके मरने के ठीक एक हफ्ते बाद ही उसे उसी बैंक में फिर से देखा गया था, जिसके बारे में मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था कि वहां के दो एम्प्लॉइज ने उसको वहां पे देखा था। इसके अलावा गाइस बगल के ही स्टेशन और थ्री नीडल के सड़कों पे भी उसे नोटिस किया गया था, जहां पे वो हमेशा की तरह लोगों से अपने भाई के बारे में पूछती रहती थी और वो दिखने में एक नन की तरह लगती थी। उसका चेहरा एकदम भयानक दिखता था और वो कुछ ही समय बाद वहां से गायब हो जाती थी। और इस तरह से गाइस sarah Whitehead की स्पिरिट the black nun नाम से फेमस हो गई, जिसके बाद वो कई दशकों तक वहां के लोगों को दिखती रही। लेकिन गाइस उसकी लास्ट फेमस साइटिंग हुई थी 1991 में, जो कि 90s में काफी ज्यादा फेमस हुई थी। और गाइस ये वही इयान टोफम वाली स्टोरी है जो कि मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में बताया था। आज भी the black nun London के थ्री नीडल स्ट्रीट में काफी ज्यादा फेमस है। वहां के लोग आज भी अपने बच्चों को उसकी कहानियां सुनाते हैं।
लेकिन गाइज मुझे, आपको, हम दोनों को यह पता चल चुका है कि sarah Whitehead का ghost कोई ऐसा ghost तो बिल्कुल भी नहीं है जिससे लोगों को डर लगे। लोग तो आज भी थ्री नीडल स्ट्रीट पे बस इसलिए जाते हैं कि शायद उन्हें सारा वहां दिख जाए और वो उसका हाथ पकड़ के बोले कि सारा, तुमने बहुत कुछ सहा है और तुम आज भी सह रही हो, तुम एक बहुत ही बहादुर लड़की हो। लेकिन मैं आज तुमसे कहने आया हूँ कि फिलिप सच में मर चुका है। वो वक्त अब आ गया है सारा कि तुम्हारे सारे दर्द अब दूर हो जाएं। तुम्हारा वक्त अब आ चुका है हमेशा के लिए जाने का। So guys, I know Sarah Whitehead की स्टोरी काफ़ी ज़्यादा ट्रेजिक थी और हाँ थोड़ी इमोशनल भी थी, लेकिन गाइज मैं ये ज़रूर जानना चाहूँगा कि अगर आपको थ्री नीडल स्ट्रीट पे कभी जाने का मौका मिले और आपको वहाँ पे कभी सारा दिख जाए तो आप उससे क्या कहोगे? क्या आप उसे सच बताओगे या नहीं? ये मैं ज़रूर जानना चाहूँगा। तो चलिए गाइज, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक करना और कॉमेंट करके बताया करो कि आपको हमारे वीडियोज़ कैसे लगते हैं। हम लोग ऐसे ही ढेर सारे कॉन्टेंट इस चैनल पर रेगुलर लाने वाले हैं, तो हाँ यार चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर कर लेना। इस वीडियो को अपने जैसे ही कुछ दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। और हाँ, मैं आपको ये सारी चीजें बार बार हर वीडियो में इसलिए बोलता हूँ क्योंकि यार अभी मुझे आपकी जरूरत है। अपने भाई को सपोर्ट दिखाओ यार, क्योंकि अगर आप हमें सपोर्ट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा ऐसे ही वीडियोस रेगुलर अपलोड करने के लिए। तो प्लीज यार लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कॉमेंट भी किया करो प्लीज यार। और चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ ऐसे ही ऑसम कंटेंट के साथ। तब तक के लिए बाय।